नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Yojana Online 4U पर। दोस्तों आज फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं। दोस्तों यह किसानों के लिए बहुत ही बड़ी Breaking News है जो हम आपको आज बताने वाले हैं। दोस्तों 1 फरवरी से सभी को लाभ मिल सकता है, सभी को लाभ मिलेगा। दोस्तों इसकी पूरी जानकारी हम आपको देंगे कि फरवरी से किन किन किसानों को लाभ मिलने वाला है और किसानों के खाते में कितना पैसा मिलने वाला है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, छः हज़ार रुपये और इकतीस हज़ार रुपये तक का लाभ ले सकते हैं जो किसान हैं। दोस्तों कौन किसान इसका लाभ ले सकता है और किस किसान को इस योजना के तहत लाभ नहीं मिलेगा, इसकी पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। दोस्तों अगर आप एक किसान हैं तो यह वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना ताकि आपको अच्छे समझ में आ सके और आप भी इस योजना के तहत लाभ ले सके। दोस्तों योजना क्या होगी वह भी हम आपको वीडियो में बताएंगे पूरी जानकारी के साथ। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं करा, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वैसे ही मैं ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों तो वीडियो को शुरू करते हैं, आपको यहाँ पे पूरी जानकारी दे देते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो आपको बता दें कि कौन किसान इसका लाभ ले सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे पूरी जानकारी दी गई है, जिसके पास एक एकड़ तक ज़मीन वाले किसानों को यह सालाना पाँच हज़ार रुपये के हिसाब से दिया जाएगा। यानी कि दोस्तों जिसके पास एक एकड़ ज़मीन है उसे पाँच हज़ार रुपये दिए जाएंगे, जिसके पास दो एकड़ ज़मीन है उसे दस हज़ार रुपये और जिसके पास तीन एकड़ ज़मीन है उन्हें पंद्रह हज़ार रुपये, चार एकड़ किसान वाले को यहाँ पर बीस हज़ार रुपये की लाभ दिया जाएगा। दोस्तों जिसके पास पाँच एकड़ है यहाँ पे पच्चीस हज़ार रुपये उसे दिए जाएंगे। दोस्तों यह आर्थिक मदद मिलेगी, यह पैसा दो किस्तों में मिलेगा। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि स्कीम के तहत छः हज़ार रुपये अलग से मिलते हैं दोस्तों। और यहाँ पे बताया गया है किसी राज्य सरकार की ओर से किसानों को पहली बार इतनी बड़ी रकम दी जा रही है। दोस्तों कृषकों को नगद पैसे मिलने की शुरुआत यहाँ पे तेलंगाना से हुई है। दोस्तों यहाँ पे बताया गया है कि जो पच्चीस हज़ार रुपये मिल रहे हैं वह किसान सम्मान निधि योजना से अलग दिए जाते हैं। ठीक है दोस्तों, जो आपको यहाँ पे पच्चीस हज़ार रुपये मिल रहे हैं वह किसान सम्मान निधि योजना से अलग मिल रहे हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आती है बात इकतीस हज़ार रुपये। इकतीस हज़ार रुपये हमने आपको दिखाए हैं, तो उसके बारे में भी आपको बताएंगे कि इकतीस हज़ार रुपये आपको कैसे मिलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे पूरी जानकारी दी गई है, हम आपको बता दें कि कौन ले सकता है इसमें लाभ। पहले हम आपको ये बता दें कि इसमें लाभ कौन-कौन ले सकता है, उसकी भी जानकारी आपको यहाँ पे देंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पे पूरी जानकारी आपको दी जाएगी। पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि इकतीस हज़ार रुपये किस किस सरकार को, यानी कि सरकार के द्वारा किस किसान को दिए जाएंगे, इसकी पूरी जानकारी हम आपको दे देते हैं। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं पूरी जानकारी दी गई है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत किसानों को प्रतिवर्ष छः हज़ार रुपये दिए जा रहे हैं दोस्तों। और इस तरह से दोनों योजनाओं से झारखंड के किसानों को हर साल यहाँ पे कम से कम ग्यारह हज़ार रुपये से लेकर इकतीस हज़ार रुपये तक का लाभ दिया जाता है। दोस्तों यहाँ पे बताया गया है जो पच्चीस हज़ार रुपये वहाँ पे दिए जा रहे हैं किसानों को और छः हज़ार रुपये यहाँ पे किसान सम्मान निधि योजना के तहत, यानी कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत छः हज़ार रुपये और दोस्तों पच्चीस हज़ार रुपये मिलकर इकतीस हज़ार रुपये हो चुके हैं। यह लाभ जो मिल रहा है दोस्तों यहाँ पे मुख्यमंत्री कृषि आशीर्वाद योजना के तहत दिया जा रहा है। अब दोस्तों किस किस किसानों को यह लाभ दिया जाएगा उसके बारे में भी आपको यहाँ पे जानकारी दे देते हैं। दोस्तों कौन कौन किसान यहाँ पे लाभ ले सकता है उसकी पूरी जानकारी यहाँ पे दी गई है। यहाँ पे बताया गया है सिर्फ राज्य के मूल निवासियों को छोटे व सीमांत किसानों के लिए ही यह योजना चलाई गई है, यानी कि दूसरे राज्य से आकर ज़मीन खरीदने वालों को यह लाभ नहीं मिलेगा। दोस्तों अगर दूसरे राज्य से किसान आकर और दूसरे राज्य में ज़मीन लेकर खेती करता है तो वह लाभ नहीं उठा पाएगा। यहाँ पे पूरी जानकारी दी गई है। कृषि विभाग या कलेक्टर से फॉर्म लेकर उसमें खेत के कागजात लगाने होंगे। साथ ही बताना होगा कि आवेदक, आवेदन करने वाला जो है व्यक्ति खेत का मालिक है। दोस्तों इसमें पूरी जानकारी देनी होगी कि जिसके कागजात है, कागजात के नाम पर, यानी कि दोस्तों यहाँ पे बताया गया है कि किसान वही होना चाहिए जिसके नाम पर ज़मीन होगी, उसे ही यह लाभ मिलेगा। यहाँ पे बताया गया है बैंक अकाउंट नंबर देना होगा और अकाउंट आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, आधार कार्ड से आपका अकाउंट लिंक होना चाहिए, तभी आप यह लाभ प्राप्त कर सकते हैं। ऐसा न करने पर आवेदक लाभ से वंचित हो जाएगा। यहाँ पे बताया गया है कि अगर उसने ये शर्तें नहीं मानी तो उसे लाभ नहीं दिया जाएगा, लाभ से वंचित कर दिया जाएगा। दोस्तों साथ ही आपको यहाँ पे किसान क्रेडिट कार्ड और आपका राशन। दोस्तों यह लाभ केवल झारखंड के किसानों को ही मिल पाएगा। अगर आप झारखंड के निवासी हैं तो आप इस योजना का लाभ ले सकते हैं। तो दोस्तों हमें कमेंट करें अगर आपकी कोई समस्या है और आपको यह जानकारी कैसी लगी, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और दोस्तों यहाँ पे बताया गया है कि जिसके पास एक एकड़ से लेकर पाँच एकड़ तक ज़मीन है केवल वही इसमें लाभ ले सकते हैं। दोस्तों तो दोस्तों आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।